नमश्कार दोस्तों, एमे लुध्याना देख रहे सभी दश्कों का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे खाटु शामजी की, खाटु शामजी की महिमा अप्रमपार है। खाटु शाम को भगवान श्री कृष्ण की कल्योगी आफ्तार की रूप में जाना जाता है। ऐसा कही जाने के पीछे एक पौरानिक कता है। राजस्थान के सिखर जिले में इनका भवे मंदर स्थित हैं, जहां हर साल बड़ी संख्या में श्रधालू आते हैं। लोगों का विश्वाश है कि बाबा शाम सभी की मुरादे पूरी करते हैं और रंक को भी राजा बना देते हैं। बाबा खाटु शाम का संबंद महाभारत काल से माना जाता है। यह पांडो पुत्र भीम के पौत्र थे। ऐसी कथा है कि खाटु शाम की अपाल श्रक्ति और श्रमता से प्रभावित होकर श्रेक्रिश्ण जी ने इन्हें कल्यूग में अपने नाम से पूजे जाने का वर्दान दिया था। लाक्षा ग्रे की घटना में प्राण बचा कर वनवन भटकते पांडवों की मुलाकात ही डिम्बा नाम की राक्षसी से हुआ। यह भीम को पती की रूप में प्राप्त करना चाहते थे। माता कूंती के आग्या से भीम और हडिम्बा का विवा हुआ जिसे घटोर गज का जनम हुआ। घटोर गज का पुत्र हुआ बर्बरी जो अपने पिता से भी शक्तिशाली और मायवी था। बर्बरीग देवी का उपासक था। देवी के वर्दान से उसे तीन दिव्यव व परिक नजे और , गर बरेक युद्ध के विरुद्ध होगा बर्बरीक्स再來 करまने अनजान वते हुए श्रीकृष्ण ने बर बारत युद्ध का निर्णे कर सकता है श्रीकृष्ण जी ने उनकी परिक्षा लेनी चाही तो उन्होंने एक वान चलाया जिसे पीपल के पेड़ के सारे पत्तों में छेद हो गए एक पत्ता श्रीकृष्ण जी के पैर के नीचे था इसलिए वान पैर के उपर ठहर गया श्रीकृष्ण बर्बरीक की शमता से हैरान थे और किसी भी तरह से उसे युद में भाग लेने से रोकना चाहते थे इसके लिए श्रीकृष्ण ने बर्बरीक से कहा कि तुम तो बड़े प्रकर्मी हो मुझ गरीब को कुछ दान नहीं दोगी बर्बरीक ने जब दान मांगने के लिए कहा तो श्रीकृष्ण ने बर्बरीक से उसका शीष मांग लिया बर्बरीक समझ गया कि यह ब्राहमन नहीं कोई और है और वास्तविक परिचे देने के लिए कहा श्रीकृष्ण जी ने अपना वास्तविक परिचे दिया तो बर्बरीक ने खुशी-खुशी शीष जताई थी इसलिए श्रीकृष्ण जी ने बर्बरीक के कटे शीष को युद आव लोकन के लिए एक उचे स्थान पर स्थापित कर दिया था युद में विजय प्राप्त होने पर पांडव विजय का श्रेह लेने हेतु वाद विवाद कर रहे थे तब श्रीकृष्ण जी ने भाकाल की रूप में रग्त पान कर रही थी श्रीकृष्ण जी ने प्रसन होकर बर्बरीक के उस कटे सिर को वर्दान दिया कि कल्यूग में तुम मेरे श्याम नाम से पूजित होगे तुम्हारे स्मरण मात्र से ही भक्तों का कल्यान होगा धैरे अर्थ काम मोक्ष की श्रीकृष्ण विराट शाली ग्राम रूप में संबत 1777 से खाटु शाम जी के मंदर में स्तत होकर भक्तों की वनुकामनाय पूर्ण कर रही हैं प्रतेक वर्ष हूली के तुहार पर खाटु शाम जी का मेला लगता है इस मेले में देश विदेश से भक्त जन बाबा खाटु शाम जी के दर्शन के लिए आते हैं इस मंदर में भक्तों की गहरी आस्था है बाबा शाम हारे का सहारा लखदातार खाटु शाम जी खाटु क नरेश और शीश का दाने इन सभी नामों से खाटो शाम को उनके भक्त पुकारते हैं, खाटो शाम जी के मेली का आकर्शन यहां होने वाली मानव सेवा भी है, बड़े से बड़े घरानी की लोग आम आदमी की तरह यहां आकर शिधालों की सेवा करते हैं, कहा जाता है कि ऐसा करने से पुण्ण की प्राप्ती होती है भकतों की इस मंदर में इतनी आस्था है कि वह अपने सुखों का श्यर verbess उन्हीं को देते हैं भकत बताते हैं कि बाबा खाटो शाम सभी के मुरादे पूरी करते हैं खाटो शाम में आस लगाने वाले की जोली बाबा खाली नहीं रखते और बाबा हर एक भक्त की मनुकामना पूर्ण करते हैं यह थी खाटो शाम जी की महिमा से जुड़ी कुछ कताई उनके बारे में कुछ चानकारी कैसे लगी आपको कमेंट सेक्शन में जरूर बताए और इसी तरह देश दुनिया की साथ जुड़ी चमतकारी मंदिरों के बारे में जानने के लिए एमिल उध्याना के साथ बने रहे और इसी तरह इतिहासिक पन्नों से जुड़ी जानकारीयों के लिए एमिल उध्याना को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले धन्यवाद